नमस्ते, हमेशा खुश रहो बिटिया। आयुर्वेद फैकल्टी अष्टांग हृदय doctor Sushil Kumar Sharma, session two, Jayoti Vidyapeeth women's university Jaipur. Salyaharan Vidhi अध्याय का दूसरा भाग पढ़ाने जा रहा हूँ। श्लोक नंबर आठ से यह शुरू हो रहा है। इसमें संधिगत शल्य के लक्षणों के बारे में बताया गया है कि अगर संधि में शल्य चल जाएगा तो उसके क्या लक्षण होंगे। तो इसमें है तदच्च संधि की चेष्टा निवृत्ति से भवते। संधिगत शल्य में भी अस्थि और संधियों में जो शल्य लक्षण होता है यानी उसी तरह के लक्षण प्रकट होते हैं जैसे अस्थिगत शल्य में होते हैं। लेकिन इसमें क्या होगा, चेष्टा का न होना भी लक्षण होता है। चेष्टा नहीं होना मतलब संधियों में चल जाएगा तो चेष्टा नहीं होगी, क्योंकि जितनी भी चेष्टाएं होती है वो क्या होता है, संधियों से होती है, संधि स्थान से ही चेष्टा होती है। इसलिए अगर संधि में शल्य चला गया तो चेष्टा का न होना प्रमुख लक्षण होता है। कोष्ठगत शल्य के लक्षण क्या होंगे? आटोप, कोष्ठ संस्कृति, आना हो, अन्न सकृत, मूत्र दर्शनम च व्रणाननी। कोष्ठ में आश्रित शल्य में आटोप होगा, आना तथा व्रण के मुख से भिन्न अवयव के अनुसार अन्न, मल और मूत्र के दर्शन होते हैं, इस प्रकार के लक्षण हो जाएंगे। मर्म शल्य के लक्षण क्या होंगे? अगर मर्म में शल्य चला गया तो क्या होगा, उसके बारे में बताया गया है कि विंध्यान मर्मगतम शल्यम मर्म विद्धोपलक्षणम। मतलब मर्म, मर्म समझते हो, मर्म किसे कहते हैं? मारी अंतिथि मर्म है। जिन स्थानों पर मारण करने से मृत्यु हो जाए वो मर्म स्थान कहलाते हैं। ये कई प्रकार के होते हैं, कई कई तो सद्य हरण होते हैं, कई कालांतर होते हैं। तो मर्म में अगर चोट लग जाती है तो वो व्यक्ति मर जाता है, ऐसा कहते हैं। कहते हैं क्या वास्तविकता है। विध्यान, अब इसमें मर्म में शल्य चलेगा तो क्या लक्षण होंगे कि मर्मगत शल्य में मर्म के विद्ध होने के लक्षणों को पहचानना चाहिए। मर्म में विद्ध होने के लक्षण क्या होंगे कि मर, जो जिस मर्म में जाएंगे उसकी कर्म की हानि हो जाएगी, इस प्रकार लक्षण होंगे। ऐसे ही त्वगस्थि शल्यज्ञान के अन्य उपाय क्या है? यथा स्वम च परिस्रावम त्वगस्तु विभा ववेते। त्वचा आदि में शल्य, ये स्थित शल्य को उनके अपने अपने स्रोतों में ही पहचाने और त्वगत में मतलब कैसे इसमें पत्र पता लगेगा, अगर त्वचा में शल्य है तो लसिका का लसिका बाहर आएगी, शिरागत शल्य है तो रक्त उसमें बाहर आएगा, और मज्जागत अस्थिगत शल्य है तो उसमें मज्जा बाहर आएगी। इसलिए जैसे जैसे स्राव हैं, स्रावों को देख करके समझना चाहिए कि शल्य कहाँ पर स्थित है, कि कैसा स्राव आ रहा है, उसको देख करके शल्य के बारे में उपाय जानने चाहिए। शल्य का रोहणादि, और रोहणादि का मतलब शल्य कैसे ठीक होंगे। जो शल्य जहाँ से शल्य चला गया वो उस स्थान कैसे ठीक होगा, उसके बारे में रोहण आदि बता रहे हैं कि रोहण का मतलब ठीक होना, उसमें उस घाव को ठीक होना वो रोहण कहलाता है। रुह्यते शुद्ध देहानाम अनुलोम स्थिति तु ततः, वमन विरेचनादि से शुद्ध शरीर वाले पुरुषों में अनुलोम रूप से स्थित शल्य स्वयं ही भरा हुआ सा प्रतीत होता है। मतलब जो व्यक्ति वमन विरेचन से शुद्ध होता है उस व्यक्ति में आराम से जो शल्य निकल जाने के बाद में स्वतः ही शल्य रोहण हो जाता है, ठीक हो जाता है। वास्तव में भरता नहीं है, लेकिन वो ऐसा लगता है कि ये ठीक हो गया, ऐसा स्थिति, ऐसी प्रतीति होती है।
रूढ़ अंतःशल्य में पुनः पीड़ा, मान लो अंतःशल्य है, रूढ़ हो गया वो शल्य, मतलब अंत अंदर ही रूढ़ हो गया तो उसके पुनः पीड़ा होगी उसमें। मान लो शल्य जैसे जैसे कोई व्यक्ति व्यक्ति में दबाव आएगा उसमें तो वह पीड़ा हो जाएगी। तो उसके लिए बात है कि दोष कोप अभिघातादि क्षोभात भूयोपि बाधते, मतलब अगर शल्य मान लो चला गया तो कैसे कैसे पीड़ा देगा उसके बारे में बताया है कि दोष प्रकोप से या चोट आदि के लगने से उत्पन्न विक्षोभ के कारण वह रूढ़ शल्य यानी अंदर शरीर में रहा हुआ शल्य क्या है, शल्य पुनः पीड़ा करने लगता है, मतलब मतलब समय पाकर के वो पुनः पीड़ा यानी पुनः दर्द करने लगेगा। त्वक नष्ट शल्य का ज्ञान, और त्वचा में शल्य नष्ट जाके हो गया तो उसका ज्ञान कैसे होगा? त्वक नष्टे यत्र तत्र स्वर भंग स्वर स्वेद मर्दनई राग रुग दाह संरभा यत्र चाज्ये विलीयते आशु सुश्रुति लेपो च तत्स्थानम शल्यवत दहेत, वहाँ शल्य मानना चाहिए। तो त्वग नष्ट शल्य का ज्ञान कैसे होगा? त्वचा में अगर कोई नष्ट शल्य हो गया उसका ज्ञान कैसे होगा कि त्वचा आदि में शल्य नष्ट हो, छिपा हो, तो वहाँ पर अभ्यंग करोगे तो वहाँ दर्द होने लग जाएगा, अभ्यंग करोगे तो पेन होगा, स्वेदन करोगे मर्दन करोगे तो वहाँ लालिमा हो जाएगी, स्वेदन और मर्दन करोगे वहाँ क्या हो गया, वहाँ पर लालिमा हो जाएगी, वेदना होगा, दाह होगा, सूजन का अनुभव होगा। और जहाँ पर लगाया हुआ घी पिघल जाता हो, मान लो शल्य अंदर है और आपने घी का लेप कर दिया तो घी वो क्या वहाँ पिघल जाएगा, क्योंकि शल्य स्थान थोड़ा गर्म होता है इसलिए वहाँ घी वहाँ से पिघल जाएगा। अथवा जहाँ पर लेप लेप कोई और घी के अलावा कोई दूसरा लेप लगाओगे तो वो सूख जाएगा, उस स्थान पर शल्य युक्त समझना चाहिए। इस प्रकार का ज्ञान होता है कि वहाँ शल्य है, घी सूख गया, घी तो पिघल गया और लेप सूख गया तो समझ लो कि इसके अंदर शल्य है, इसका ज्ञान होता है। इस प्रकार से this session provided by Digital Vision 2. I hope you have any query, please mention comment box. I will resolve it. Thank you.